हे हे welcome back दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। दोस्तों, बैंगलोर के कपल शिखरवीर सिंह और निधि सिंह आज समोसा बेचकर महीने के 3 CRORE 60 LAKH से भी ज्यादा की कमाई कर रहे हैं। उन्होंने अपना पहला आउटलेट Samosa Sing नाम से बैंगलोर में खोला था और आज उनका पूरे इंडिया में दिल्ली, मुंबई सहित 40 आउटलेट्स हैं, जहां वो समोसा बेचते हैं और समोसा बेचकर डेली 12 लाख रुपए कमाते हैं। तो आज इनके बिजनेस से हम सीखेंगे कि इनका बिजनेस फॉर्मूला क्या है और इन्होंने ऐसा क्या किया जिससे वो आज समोसा बेचकर 3 CRORE 60 LAKH से भी ज़्यादा हर महीने कमा रहे हैं। तो दोस्तों, बिजनेस फॉर्मूला एक ही है जो मैंने आपको मेरे लास्ट दो वीडियो में बताया था। अगर आपने उन दोनों वीडियो को नहीं देखा है तो इन दोनों वीडियोस को देख लीजिए, यही वो दो वीडियोस हैं। इस वीडियो में मैंने आपको लिट्टी, डोसा, मोमोज के बारे में यही सेम बिजनेस फॉर्मूला के बारे में बताया था। इस बिजनेस फॉर्मूला से छोटे दुकानदार या ठेले वाले भी अपने किसी भी फूड बिजनेस को बड़ा बना सकते हैं। अगर आप छोटे दुकान में या ठेले में समोसा बेचते हो तो भी इस बिजनेस फॉर्मूला को यूज करके अपने बिजनेस को बड़ा कर सकते हो। इस बिजनेस फॉर्मूला को आप किसी भी फूड बिजनेस, लिट्टी, कचौड़ी, मोमोज, डोसा या किसी भी पॉपुलर इंडियन फूड्स के साथ अप्लाई कर सकते हो और अपने बिजनेस को बड़ा बना सकते हो। तो Samosa Sing ने अपने बिजनेस में ऐसा क्या किया कि वो आज इतना पॉपुलर है और इतना पैसा कमा रहे हैं। तो Samosa Sing ने सबसे पहले एक कॉमन और बहुत ही पॉपुलर फूड को चूज किया, समोसा, जो बहुत ही पॉपुलर है इंडिया में, बिल्कुल चाय के जैसा। आपको हर जगह समोसा मिल जाएगा और लोगों को समोसा बहुत पसंद भी है। तो पहला काम है एक पॉपुलर फूड चूज करना। Samosa Sing ने समोसा के साथ साथ और भी कुछ पॉपुलर इंडियन फूड्स जैसे पानी पूरी, दही पूरी, मसाला पूरी, वड़ा पाव, गुलाब जामुन, मूंग दाल हलवा, ऐसे कुछ पॉपुलर फूड्स भी अपने कस्टमर्स को सर्व करते हैं। दूसरा स्टेप है उस फूड के साथ एक्सपेरिमेंट करना। अगर सिंपल समोसा खिलाओगे तो लोग आपके पास क्यों आएंगे? तो उस फूड के साथ एक्सपेरिमेंट करना है, नए नए वैरायटीज लाना है, नए नए फ्लेवर्स अपने कस्टमर्स को देना है, समोसा के साथ लोगों को नया टेस्ट देना है, तब लोग आपके पास आएंगे। जैसे चिकन समोसा, मटन समोसा, चीज या पनीर समोसा, चॉकलेट समोसा, तब लोग आएंगे। Samosa Sing ने क्या किया? Samosa Sing नॉर्मल समोसा के साथ साथ अपने कस्टमर्स को बटर चिकन समोसा, कढ़ाई पनीर समोसा और भी बहुत सारे नए नए वैरायटीज के समोसा अपने कस्टमर्स को खिला रहे हैं। फूड एक ही है, समोसा, लेकिन समोसा के साथ एक्सपेरिमेंट कर करके उसके कितने सारे वैरायटीज और अलग अलग फ्लेवर्स के समोसे Samosa Sing बना रहा है। यही सेम फॉर्मूला मैकडोनल्ड के बर्गर वाले और डोमिनोज के पिज्जा वाले भी यूज करते हैं। फूड एक ही रहता है, लेकिन उस फूड के साथ एक्सपेरिमेंट कर करके उस एक ही फूड का अलग अलग वैरायटीज और अलग अलग फ्लेवर का फूड बनाया जाता है। और इंडिया में वाव मोमोज मोमोज के साथ एक्सपेरिमेंट कर रहा है और अलग अलग फ्लेवर और अलग अलग वैरायटीज़ के मोमोज खिला रहा है। सेम इसी तरह से डोसा प्लाजा डोसा के साथ एक्सपेरिमेंट कर रहा है और अपने कस्टमर्स को अलग अलग तरह का veg non veg cheese dosa खिला रहा है। तीसरा स्टेप है मार्केटिंग, जो अक्सर छोटे दुकानदार और ठेले वाले नहीं करते हैं। अब तो मार्केटिंग करना बहुत ही आसान हो गया है। जब भी आपके दुकान में कोई कस्टमर समोसा खाने आए तो उनका वीडियो बनाएं और उनसे पूछे कि आपका समोसा उनको कैसा लगता है, और उन वीडियोस को आप फेसबुक में, इंस्टाग्राम में, यूट्यूब में अपलोड करें। जब लोगों को आपका नए नए समोसास के बारे में पता चलेगा तो लोग आपको ढूंढते हुए आएंगे। जब तक आप मार्केटिंग नहीं करेंगे तो लोगों को कैसे पता चलेगा आपके दुकान के बारे में और आपके समोसा के बारे में। तो मार्केटिंग करना बहुत ज़रूरी है। और फोर्थ स्टेप है, जब आपका बिजनेस बढ़ने लगे तो एक ही दुकान में मत लगे रहो, नए आउटलेट्स खोलो। एक दुकान से दूसरा, दूसरा से तीसरा, अलग अलग जगह नए नए आउटलेट्स खोलो। अगर ठेला में बिजनेस करते हो तो एक ठेला से दूसरा, दूसरा से तीसरा, चौथा, इस तरह से अलग अलग जगह अपना ठेला बढ़ाओ। ज़्यादा आउटलेट्स खोलने से समोसा का सेल्स भी ज़्यादा होगा और इससे आपकी अर्निंग भी ज़्यादा होगी। पांचवा स्टेप, अपने बिजनेस को ऑनलाइन लाओ। जब बिजनेस बड़ा होने लगे तो बिजनेस को ऑनलाइन लाना भी बहुत ज़रूरी है, ताकि लोग समोसा ऑनलाइन ऑर्डर कर सके और लोग घर बैठे समोसा खा सके। जैसे Samosa Sing ने किया, Samosa Sing ने भी अपने बिजनेस को ऑनलाइन लाया। आप उनके वेबसाइट Samosa Sing डॉट कॉम में जाकर समोसा ऑर्डर कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस बिजनेस फॉर्मूला को यूज़ करके आप किसी भी फूड बिजनेस को बड़ा बना सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करके बताना और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना, ताकि मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे।